Hello everyone, welcome to StudyIQ. StudyIQ के इस वीडियो में आपका स्वागत है और इस वीडियो में हम बात करेंगे national action plan for vulture conservation. Vulture किसको बोलते हैं? वल्चर बोलते हैं गिद्ध को। तो गिद्ध संरक्षण के लिए भारत की सरकार ने एक राष्ट्रीय कार्यक्रम शुरू करा है जिसको बोलते हैं national action plan for vulture conservation, और यह 2020 से लेकर 2025 तक चलेगा। तो आइए इसके बारे में जानते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं और क्वेश्चन है ये, भारत में एक Jatayu and sparrow conservation breeding centre है पिंजौर में, ठीक है? तो ये कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर बना हुआ है? Jatayu and sparrow conservation breeding centre कहां पे है? Asola Bhatti wildlife sanctuary, Bir Shikargarh wildlife sanctuary, Sukhna lake wildlife sanctuary या सुल्तानपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये आपके चार ऑप्शंस हैं। देखते हैं आप इसको आंसर कर पाते हैं या नहीं। कमेंट्स खुले हैं, नीचे आपको कमेंट्स में लिखना है। चलिए अब शुरू करते हैं। देखो, पूरी दुनिया में 23 टाइप्स के वल्चर होते हैं, यानी 23 तरह के गिद्ध पाए जाते हैं 23 टाइप्स के पूरी दुनिया में, और 23 में से 9 टाइप्स के इंडिया में पाए जाते हैं। 9 तरह के वल्चर होते हैं जो इंडिया में मिलते हैं, 9 स्पीशीज। उन 9 में भी जो सबसे ज्यादा खतरे में है वो है ये तीन। ओरिएंटल व्हाइट बैक्ड वल्चर, आप यहां पे इसको देख सकते हैं, ये है ओरिएंटल व्हाइट बैक्ड वल्चर। दूसरा है स्लेंडर बिल्ड वल्चर, जो कि ये है स्लेंडर बिल्ड वल्चर। तीसरा है लॉन्ग बिल्ड वल्चर, जो कि ये है। तो ये जो तीन टाइप के वल्चर हैं ये सबसे ज्यादा खतरे में हैं, और ऐसा मैं इसलिए कह सकता हूं क्योंकि ये तीनों के तीनों क्रिटिकली एंडेंजर्ड हैं आईयूसीएन के हिसाब से। आईयूसीएन एक संस्था है जो अपनी रेड डेटा बुक में एनिमल्स को क्लासिफाई करता है डिपेंडिंग ऑन कि कितना थ्रेट उन्हें है, डिग्री ऑफ थ्रेट के हिसाब से। और क्रिटिकली एंडेंजर्ड के बाद सीधा एक्सटिंक्ट होता है, यानी अगर क्रिटिकली एंडेंजर्ड को हिंदी में बोलते हैं घोर रूप से विलुप्त प्राय, तो अगर हमने इनको अभी नहीं बचाया तो फिर ये विलुप्त हो जाएंगे, बहुत ही कम बचे हैं, तब उसको बोलते हैं क्रिटिकली एंडेंजर्ड। आईयूसीएन का जो हेडक्वार्टर है वो ग्लॉन्ड में है, जो स्विट्जरलैंड में है, और आईयूसीएन इसको क्लासिफाई करता है इन तीनों वैरायटीज को क्रिटिकली एंडेंजर्ड। तो ये जो नेशनल प्लान है हमारा वल्चर कंजर्वेशन का, इसमें वैसे तो हम सारे वल्चर पे फोकस करेंगे, लेकिन जो सबसे ज्यादा फोकस होगा वो इन तीन वैरायटीज पे होगा, क्योंकि ये तीनों क्रिटिकली एंडेंजर्ड हैं। अब इससे पहले आप जानें कि हम इसमें करेंगे क्या, आपको यह समझना जरूरी है कि भारत में जो वल्चर हैं उनकी संख्या में ऑलमोस्ट 90% कमी क्यों आई। इसका कारण था डिक्लोफिनेक डिजास्टर। तो डिक्लोफिनेक जो होती है एक दर्द और सूजन के लिए दवाई होती है जो हम मवेशियों को देते हैं, जैसे कि गाय को देते हैं, भैंस को देते हैं। तो डिक्लोफिनेक दवाई भारत में बहुत ज्यादा यूज की जाती थी। हालांकि 2008 में इसको जानवरों के लिए यूज करना बैन हो गया था। हालाँकि ह्यूमन बींग्स आज भी लेते हैं, ये काफी कॉमन पेन किलर है, ओवर द काउंटर ड्रग है, आपको किसी भी दवाई की दुकान पे मिल जाएगी, लेकिन एनिमल्स को ये नहीं देते। और उसका एक कारण था, क्योंकि अगर मान लीजिए आपने किसी जानवर को पेन हो रहा है और आपने उसको डिक्लोफेनाक दे दिया, ठीक है, और अगर मान लीजिए एनिमल की डेथ हो जाती है तो डिक्लोफेनाक बॉडी से आसानी से निकलती नहीं है, तो ये बॉडी में रहती है। और जब ये बॉडी कोई वल्चर खाएगा, क्योंकि वल्चर जो होता है वो डेड बॉडी को खाता है एनिमल की, तो जब वल्चर कोई डेड बॉडी को खाएगा तो ये डिक्लोफेनाक जो दवाई है एनिमल की बॉडी से वल्चर की बॉडी में आ जाएगी और बहुत थोड़ी कंसंट्रेशन में ही वल्चर की किडनी को फेल कर सकती है। तो ऐसा देखा गया कि डिक्लोफेनाक की वजह से भारत में 90% वल्चर मर गए थे, वो भी सिर्फ 15 से 20 साल में। तो इसको बोलते हैं डिक्लोफेनाक डिजास्टर। फिर बाद में जब सरकार को इस बात का पता चला तो कुछ और दवाइयां आई जो सेफ थी। फॉर एग्जांपल मेलोक्सिकैम यूज की जाने लगी, तो मेलोक्सिकैम दवाई सेफ थी वल्चर्स के लिए, क्योंकि जानवरों को पेन किलर तो देने ही पड़ते हैं, लेकिन डिक्लोफेनाक जो है पूरी तरह से यूज में बंद कर दी गई थी जानवरों के लिए। हालाँकि मैं आपको बता दूँ डिक्लोफेनाक आज भी लोग खरीदते हैं क्योंकि काफी सस्ती है, इसका अवैध व्यापार जो है वो भी आज काफी होता है। तो डिक्लोफेनाक की वजह से वल्चर्स की जो पॉपुलेशन है बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंटली भारत में कम हो गई थी। वल्चर को हम जब कंजर्व करने की कोशिश करते हैं तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम यह भी आती है कि वल्चर जो है ये स्लो ब्रीडिंग बर्ड्स हैं, यानी उतना ज्यादा प्रजनन नहीं करते, ठीक है, स्लो ब्रीडिंग है, तो इसकी वजह से भी उनकी संख्या एकदम से बढ़ाना पॉसिबल नहीं हो पाता। अब हम लेकर आए हैं National Action Plan. तो ये national board for wild life ने अप्रूव कर दिया है। National board for wild life जो है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत कॉन्स्टिट्यूट की गई थी। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत इसका जो रोल है वो एडवाइजरी है, यानी ये सिर्फ एडवाइस देती है national board for wild life, लेकिन ये एपेक्स बॉडी है भारत में जो पॉलिसी फॉर्मुलेशन करती है वाइल्ड लाइफ को बचाने के लिए। अब इन्होंने जो प्लान बनाया है उसमें क्या-क्या बातें की गई हैं, उसमें सबसे पहले इन्होंने कहा है कि हमें वो non steroidal anti inflammatory drug जिन्हें एनएसएआईडी बोलते हैं, जैसे डिक्लोफेनाक है वो एक तरह का एनएसएआईडी है, तो हमें वो वल्चर पे पहले टेस्ट करनी चाहिए। आमतौर पे क्या होता है, जब कोई नई दवाई आती है तो हम उसको सिर्फ सब सिर्फ ह्यूमंस पे टेस्ट करते हैं या जो कॉमन एनिमल्स हैं जैसे मंकीज वगैरह इन पे टेस्ट करते हैं, लेकिन वल्चर पे भी टेस्ट करनी चाहिए, यह सुनिश्चित करने के लिए कि उसका वल्चर पे कोई दुष्प्रभाव ना हो, ठीक उसी तरह जिस तरह से डिक्लोफेनाक का हुआ था। भारत में जब Vulture Conservation हमने स्टार्ट किया तो वो किया था हमने वल्चर केयर सेंटर बनाया था पिंजौर में 2001 में, और बाद में हमने इसको अपग्रेड करके vulture conservation and breeding centre में कन्वर्ट कर दिया था। तो भारत का जो पहला Vulture Conservation और ब्रीडिंग सेंटर था वो हरियाणा के पिंजौर में था, ये पंचकुला डिस्ट्रिक्ट में आता है।
तो Vulture Conservation और ब्रीडिंग सेंटर होते क्या हैं? Vulture Conservation और ब्रीडिंग सेंटर ये होते हैं, हम एक तो वल्चर को वहाँ पे कंजर्व करते हैं, बचा के रखते हैं किसी भी तरह के दुष्प्रभाव से। दूसरा, हम उनका वहाँ पे प्रजनन करवाते हैं जिससे उनकी संख्या को इंक्रीज किया जा सके, और एक बार जब उनकी संख्या बढ़ जाती है तो हम उन्हें जाके वाइल्ड में रिलीज कर देते हैं, यानी उनके प्राकृतिक Environment में उन्हें जाके छोड़ देते हैं। और जो Vulture Conservation और ब्रीडिंग सेंटर हैं ये जनरली शहर से बाहर बनाए जाते हैं। आ, ये ऐसी जगह पे बनाए जाते हैं जहां पे ह्यूमन इंटरवेंशन कम हो, जो प्रोटेक्टेड एरियाज हों, जनरली वहां पे बनाए जाते हैं। तो जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि जो पिंजौर में जो Vulture Conservation और ब्रीडिंग सेंटर है, आ, तो वो आंसर है उसका Bir Shikargarh wild life sanctuary, जो हरियाणा हिमाचल बॉर्डर पे है। इस प्रोग्राम में, इस एक्शन प्लान में 2025 तक जो चलेगा, हम एक्स सीतु कंजर्वेशन भी करेंगे और इन सीतु भी करेंगे। अब ये एक्स सीतु और इन सीतु क्या होता है? इन सीतु मतलब होता है जब हम किसी एनिमल को उसके प्राकृतिक Environment में कंजर्व करते हैं, जैसे for example wild life sanctuary, national parks, right, tiger reserve, ये सब इन सीतु कंजर्वेशन मेथड्स हैं। और एक्स सीतु होता है जब हम उसको किसी एक आर्टिफिशियल Environment में, आ, एक उसको प्रोटेक्ट करते हैं, जैसे जीन बैंक्स होते हैं, या अब ये कंजर्वेशन और ब्रीडिंग सेंटर है, राइट, तो ये एक ह्यूमन इंटरवेंशन है, तो ये एक एक्स सीतु मेथड हो गया कंजर्वेशन का। तो एक्स सीतु मतलब जब हम एक ह्यूमन, ओरिएंटेड Environment जो होता है, एक आर्टिफिशियल Environment, उसमें जब हम उसे प्रोटेक्ट करते हैं तो वो एक्स सीतु होता है, और इन सीतु होता है एकदम नेचुरल कंजर्वेशन। तो Vulture Conservation और ब्रीडिंग सेंटर ये पांच जगह पे बनेंगे, पांच स्टेट्स में बनेंगे। ये इस, अ, कंजर्वेशन प्लान का पहला पॉइंट है कि Vulture Conservation और ब्रीडिंग सेंटर पांच स्टेट में बनेंगे, एक यूपी में, एक त्रिपुरा में, एक महाराष्ट्र में, एक कर्नाटका में और एक तमिलनाडु में, इन पांच जगह पे। इसके अलावा वल्चर के लिए चार रेस्क्यू सेंटर भी बनेंगे। रेस्क्यू सेंटर क्या होता है? मान लीजिए आपने कोई वल्चर देखा जो बीमार है या जो, अ, किसी बिजली की तार से, अ, जख्मी होके गिर गया है, तो आप उसको रेस्क्यू सेंटर ले जा सकते हैं। रेस्क्यू सेंटर वो जगह होती है जहां पे एनिमल्स जो हैं उनको ट्रीट किया जाता है, उनको उनका इलाज किया जाता है, उनको ट्रीट किया जाता है। अगर वो बीमार हैं तो उन्हें सहायता दी जाती है, तो उन्हें बोलते हैं रेस्क्यू सेंटर। और आज की तारीख में भारत में एक भी वल्चर के लिए रेस्क्यू सेंटर नहीं है। तो हम चार बना रहे हैं, एक पिंजौर में ही बनेगा, एक भोपाल में बनेगा, एक गुवाहाटी असम में और एक हैदराबाद तेलंगाना में। चार रेस्क्यू सेंटर बनेंगे, पांच Vulture Conservation and breeding centre बनेंगे। और हर भारत के राज्य में एक वल्चर सेफ जोन बनेगा। वल्चर सेफ जोन ये होता है, ये वो जोन है जहां पे ह्यूमन इंटरवेंशन काफी कम होता है, तो वहां पे वल्चर जो है वो आसानी से घूम सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जहां पे कैटल रियरिंग होती है, जहां पे मवेशियों को पाला जाता है, ये जगह उससे दूर होगी, क्योंकि जहां पे कैटल होंगे हो सकता है वहां पे कैटल को वो सब दवाइयां दी जा रही हो जो वल्चर्स के लिए फिर ठीक ना हो। तो वल्चर सेफ जोन जो होते हैं जनरली ये पॉपुलेशन, ह्यूमन पॉपुलेशन जहां पे कम होती है वहां पे बनाए जाते हैं।
एक और बात की गई है इसमें कि हम drug controller general of India उन सारी दवाइयों को ऑटोमेटिकली रिमूव कर देगा वेटरनरी यूज से, यानी जानवरों के लिए यूज से, अगर वो वल्चर्स के लिए टॉक्सिक होंगी, राइट। हम वल्चर का सेंसस भी करवाएँ समय समय पे, जिससे हमें पता चलता रहे कि वल्चर्स की संख्या कितनी है भारत में। इसके लिए हम सपोर्ट लेंगे एनजीओज का, एनिमल ऑर्गेनाइजेशंस का, बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी वगैरह, जो भी रिसर्च डिपार्टमेंट है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, वो वल्चर सेंसस भी time to time all over India करवाएँगे। और एमर्जिंग थ्रेट, वल्चर्स को जो आने वाले थ्रेट हैं, जैसे पॉल्यूशन है, इलेक्ट्रोक्यूशन, इलेक्ट्रोक्यूशन मतलब बिजली की तारों से आ, टकरा के जब वल्चर मर जाते हैं तो इलेक्ट्रोक्यूशन, या किसी तरह की पॉइजनिंग है, तो इन सबसे भी हमें वल्चर को बचाना है। इसका हमें एक पूरा डेटाबेस मेंटेन करना है कि कितने वल्चर जो हैं उनको थ्रेट है इन सब चीजों से। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, जिसे गोडावन बोलते हैं राजस्थान में, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है इसको आज की तारीख में सबसे ज्यादा खतरा बिजली की तारों से है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को। तो और ये भी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ये भी विलुप्त, घोर रूप से विलुप्त प्राय है, राइट। तो ये हमारे एमर्जिंग थ्रेट्स हैं। वल्चर की इतनी इंपॉर्टेंस क्या है हमारे इकोसिस्टम में? देखो, सबसे पहले तो वल्चर जो है, आप जानते हैं कि एक फूड चेन होती है, राइट। जैसे पौधे को बकरी खाती है, फिर बकरी को कोई और खाता है, तो वल्चर जो होते हैं वो एकदम टॉप पे होते हैं, क्योंकि वल्चर एक तरह के स्कैवेंजर हैं। तो वल्चर इसीलिए हमारे इकोसिस्टम में एक बैलेंस करके रखते हैं। मैं एक एग्जांपल देता हूं, जब वल्चर की संख्या लगभग 90% कम हो गई थी, उस समय फेरल डॉग्स की संख्या बढ़ गई थी। फेरल डॉग्स भी स्कैवेंजर होते हैं, ये भी डेड बॉडीज को खाते हैं या डेड एनिमल्स बॉडीज को खाते हैं, तो उनकी संख्या बढ़ गई थी क्योंकि, आ, क्योंकि फेरल डॉग्स की जो सप्लाई थी फूड की बहुत ज्यादा हो गई थी, राइट। और अगर मान लीजिए कोई जानवर की डेड बॉडी है, उसको वल्चर नहीं खाएगा तो वो सड़ जाएगी, उससे डिजीज फैल सकते हैं। कई बार जो एनिमल हैं उनमें इस तरह के डिजीज होते हैं जो एक दूसरे में भी फैल सकते हैं। फॉर एग्जांपल एंथ्रेक्स है या बॉटुलिनम टॉक्सिन, रेबीज वगैरह। तो वल्चर जब इसको खाते हैं तो वल्चर के पेट में एसिड होता है जो इन सब डिजीज को खत्म कर देता है। अगर वल्चर नहीं खाएँगे तो उस जानवर की बॉडी से वो डिजीज दूसरे जानवरों को भी फैल सकता है। तो वल्चर की जो इंपॉर्टेंस है बहुत ज्यादा है हमारे इकोसिस्टम में संतुलन मेंटेन करने में। और यहां पे आपको बता दूँ कुछ और लेटेस्ट अपडेट, जैसे फॉर एग्जांपल एक इंडिया में व्हाइट रम्ड वल्चर भी मिलता है, ये अभी हमने वाइल्ड में इंट्रोड्यूस करे हैं। तो जो पिंजौर में जो सेंटर है उन्होंने क्या किया, आठ वल्चर उनको पहले पाला, ठीक है, और उसके बाद उन्हें जंगल में वो छोड़ाए, ठीक है। पहले पाला का मतलब क्या है, जब वल्चर सबसे ज्यादा वल्नरेबल तब होता है जब बच्चा होता है। एक बार उसे आप आर्टिफिशियल Environment में पूरी उसकी केयर करो, उसको बड़ा कर लो, फिर जब वो काफी बड़ा हो जाता है तब उसे जंगल में छोड़ाओ, तो उससे उनकी संख्या भी बढ़ती है और वो उतने संवेदनशील भी नहीं होते। इसी तरह यूपी के गोरखपुर में वल्चर कंजर्वेशन सेंटर बन रहा है और ये वाला जो बन रहा है रेड हेड किंग वल्चर के लिए बन रहा है, ये है रेड हेड किंग वल्चर और ये वाला है व्हाइट रम्ड वल्चर जो अभी अभी हमने वाइल्ड में रिलीज करे हैं। Eight, eight critically endangered white rumped vultures को वाइल्ड में रिलीज किया है।
सो ये था National Action Plan for Vulture Conservation. Environment Ecology में काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है यूपीएससी के लिए, और आई होप आपने कुछ नया सीखा होगा। देखते रहिए StudyIQ। Thank you for watching.